दोस्तो स्टार प्लस पर जल्द ही नया टीवी शो उड़ती का नाम रज्जो प्रसारित होने को तयार है जिसमें हमें रज्जो नाम की एक ऐसी लड़की की कहानी दिखाई जाने वारी है जो कि अपने होसलों से तुफान को मात दे देती है जिसमें मुख्य अभी नेत्री की तोर पर स्लेस्टी बैरागी नजर आ रही है जिसके अंदाज से शो के प्रोमो में ही दर्शकों का उनके अंदाज ने दिल चीत लिया है लेकिन दोस्तों कि आप जानते है अज अपने किरदार के लिए तारीफे बटो रही स्लेस्टी बैरागी इस शो में मीकर्स की पहली चॉइस नहीं है बल्किस से पहले भी टीवी इंडस्टी की चार अभी नेत्रियों को शो के लिए अप्रोच किया गया था पर किसी ना किसी वज़व से उन्होंने इस शो को करने से इंकार कर दिया जिसके चलते ये शो बाद में इन्हें ओफर हो जी हां तो आखिरकार कॉन अभी नेत्रिया जो कि से पहले शो को डिजएक कर चुकी है आई ये जानते हैं नमबर एक रेनु पारिक असलेश में सबसे पहला नाम शुमार होता है अभी नेत्रियों पारिक का जो की हवन और इश्कबास जैसे टीवी शो में नज़रा चुकी है जिसमें इनके आक्टिं नमबर दो सुर्भी चांदना अभी नेत्रियों में से एक है जिन्होंने उर्टी का नाम रज्जो के लिए अप्रोच किया था पर इन्होंने भी शो को करने से इंकार कर दिया और बात कर इसकी वज़ा की तो पता दे किस शो से पहले भी शुर्भी चंदना ने शेर दिल श शो को करने से मना कर दिया और बात करें इसकी वज़ा की तो बता दी कि दरसल उडिया शर्मा को लगा कि वो रज्जो के रोल में फिट नहीं बैट पाएगी रज्जो का किरदार काफी ज्यादा यंग और चिलबुली लड़की का है और ये किरदार के लिए खुद को परफ अप्रोच किया गया तो शिवांगी जोशी ने काफी ज़्यादा फीस की दिमांड की जो कि मेकर्स को बिलकुल भी वाजिव नहीं लगी जिसके चलते शिवांगी ने शो में काम करने से इंकार कर दिया वेल दोस्तों आपको क्या लगता है नमे से किस अभी नेत्री ने शो को रिजेक करके सबसे बड़ी गलती की है आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताए साथी टीवी इंडास्ट्री से जुड़िया से तमाम अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले